तो अगर आपको भी अपने कंप्यूटर laptop में विंडो 10 के operating system में यहाँ पे आपको इस तरह से प्रॉब्लम देखने को मिल रही White Screen With cursor वाली, जैसे कि मेरे laptop में अभी यहाँ पे White Screen दिख रही है, यहाँ पे कर्सर दिख रहा है, कर्सर मूव कर रहा है, बाकी कोई एप्लीकेशन कुछ भी यहाँ पे नहीं चल रहा है, कुछ भी काम नहीं कर रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं यहाँ पे बता दूँ प्रॉब्लम क्या आ रही है मेरे laptop में। जैसे मैं अपना laptop ऑन कर रहा हूँ, ऑन होने के बाद जैसे विंडो लोडिंग वगैरह लेता है, उसके बाद जो मेरी विंडोज की स्क्रीन desktop के आइकन शो करने चाहिए उसकी जगह पे यहाँ पे मेरा White Screen आ रहा है और माउस का कर्सर शो कर रहा है और कर्सर मूव कर रहा है। इसके बाद यहाँ पे मेरा कुछ भी नहीं काम कर रहा है। विंडो का अगर मैं बटन दबा रहा हूँ जो कीबोर्ड में हमारे होता है यहाँ पे, तो इसके भी कोई आइकन नहीं आ रहा, कुछ भी बटन वगैरह कुछ काम नहीं कर रही यहाँ पे। हो सकता है आपको laptop में प्रॉब्लम फेस करने को मिले या फिर हो सकता है आपको desktop में प्रॉब्लम देखने को मिले। तो यहाँ पे laptop या desktop कुछ भी हो सकता है। और इसके साथ यहाँ पे मेरा विंडो 10 का operating system इसमें पड़ा हुआ है जिसमें प्रॉब्लम मेरी आ रही है। तो यहाँ पे इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व कर पाए, इस video में मैं यही स्टेप बाय स्टेप डिटेल में आपको बताने वाला हूं, जिसको आप जो जो स्टेप मैं जैसे जैसे बताऊं उसी स्टेप को उसी तरह से फॉलो करने के बाद आप अपने विंडो 10 के operating system में इस प्रॉब्लम को बहुत ही आसानी के साथ सॉल्व कर पाएं और आप यूज कर पाएं अपना laptop या desktop बिल्कुल पहले की तरह। तो अगर आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन जानना है तो प्लीज video स्किप मत कीजिएगा। तो यहाँ पे video स्टार्ट करने से पहले बता दूं, यहाँ मेरा विंडो 10 का operating system है और laptop या desktop कुछ भी आपका हो सकता है, दोनों में स्टेप सेम है जो मैं स्टेप बताने जा रहा हूँ। और यहाँ पे मेरे laptop में जो प्रॉब्लम आ रही है White Screen With cursor की प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे देख सकते हैं कर्सर शो कर रहा है, कर्सर मूव भी कर रहा है, बाकी कोई फंक्शन वर्क नहीं कर रहा है। तो इसका बहुत ही आसान सोल्यूशन है, मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ ये प्रॉब्लम आई क्यों होगी आपके laptop या desktop किसी में भी। यहाँ पे कई तरह की प्रॉब्लम हो सकती है, कुछ मैं आपको बता देता हूँ। जैसे हो सकता है यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन आपने खोला होगा, डायरेक्टली विंडोज आपकी क्लोज हो गई होगी। यहाँ पे हो सकता है laptop में कई आपने टास्क खोले होंगे या फिर कोई एक्सटर्नल ड्राइव पेन ड्राइव वगैरह लगाई होगी, उसको बिना एग्जिट किए बिना क्लोज किए आपने निकाल लिया होगा, या फिर काफी मल्टीटास्किंग आपने की होगी, आपने उसको विदाउट क्लोज किए laptop से शटडाउन कर दिया होगा, या फिर laptop में कभी कभी आपको टेम्परेरी फाइल ज्यादा होने की वजह से विंडोज ईएक्सी फाइल आपकी मिसिंग हो जाती है, उसका लोकेशन वहां से जहां से उठाना चाहिए उसका लोकेशन मिसिंग हो जाता है, इस वजह से ये प्रॉब्लम आती है। और यहाँ पे वायरस की भी प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है। यहाँ पे कई रीजन ये प्रॉब्लम आने का, तो यहाँ पे घबराने वाली बात बिल्कुल नहीं है। मैं इसका सोल्यूशन बहुत ही आसान स्टेप में आपको बताने वाला हूँ इस video में। और यहाँ पे आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोग का काम तो हो जाता है video से, लेकिन आप लोग चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब नहीं करते, ये गलत बात है। क्योंकि यहाँ पे video में आपका एक रुपया भी नहीं लगता, आपको घर बैठे हुए बिल्कुल फ्री में इसका सोल्यूशन भी मिल जाता है। आप लोग video देख के प्रॉब्लम भी रिजॉल्व कर लेते हो, लेकिन उसके बाद भी चैनल को नहीं सब्सक्राइब करते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको टास्क मैनेजर ओपन कर लेना। टास्क मैनेजर कैसे ओपन कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे कोई फंक्शन तो हमारा काम नहीं कर रहा है, तो कैसे ओपन कर रहा है मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे कीबोर्ड में जैसे आप कंट्रोल अल्ट डिलीट ये तीन बटन को एक साथ अगर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे इस तरह का ऑप्शन आपके सामने खुलेगा। जैसे मैं यहाँ पे अभी कैंसिल कर देता हूँ, दोबारा से आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा जूम करके। यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका कंट्रोल बटन मिल जाएगा, ये अल्ट बटन मिल जाएगा और ये डिलीट। आपके लैपटॉप या desktop जिसमें प्रॉब्लम आ रही है आपको ये कंट्रोल अल्ट डिलीट बटन आपको देख लेना है। फिर तीनों बटन एक साथ आपको प्रेस करना है। यहाँ पे टास्क मैनेजर का ऑप्शन कुछ इस तरह से खुल जाएगा। अगर इस बटन से ये ऑप्शन नहीं आ रहा तो मैं दूसरा तरीका आपको बता रहा हूँ। मैंने यहाँ कैंसिल कर दिया। यहाँ पे आपको दूसरा तरीका इस्तेमाल करना है, control shift and skip button. ये तीनों बटन एक साथ आपको प्रेस करना है। तो यहाँ पे टास्क मैनेजर की विंडोज कुछ इस तरह से आपके सामने खुल जाएगी। तो इसको हम क्लोज करते हैं। तो दोनों तरीका मैंने आपको बता दिया है। अब यहाँ पे जैसे कंट्रोल अल्ट डिलीट बटन हम प्रेस करते हैं, टास्क मैनेजर के कुछ इस तरह से मेरे सामने ऑप्शन आ चुका है। अब हमें क्लिक करना है टास्क मैनेजर पे। अब यहाँ पे टास्क मैनेजर का ऑप्शन दिया, इस पे हमें क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक करेंगे ये टास्क मैनेजर की विंडोज हमारे सामने ओपन हो जाएगी। तो दो तरीका था ओपन करने का टास्क मैनेजर का, मैंने आपको ओपन करके दिखा दिया, बता दिया दोनों शॉर्टकट की। अब यहाँ पे मैं जो स्टेप बताऊं वही आपको फॉलो करना है। आपने चाहे जो शॉर्टकट की इस्तेमाल की हो उससे मतलब नहीं है। अब यहाँ पे आपको जाना फाइल पर। फाइल पर जाने के बाद यहाँ पे आपको रन न्यू टास्क मिल जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको खाली मिल जाएगा, ब्लैंक मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ आपको टाइप करना है explorer dot E X C. इसकी एक एक स्पेलिंग आपको video के ऊपर लिखा मिल जाएगा। इस तरह से आपको टाइप करना है E X P L O R E R dot E X E, इस तरह से आपको टाइप करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सिंपल ओके पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो है आइकन सारा आ चुका है, जो भी फाइल वगैरह थी सब कुछ यहाँ पे आ चुका है। तो इसी तरीके से आप भी जो है टास्क मैनेजर को कैसे ओपन करें, ओपन करने के बाद यहाँ पे किस तरह से हमें क्या कमांड डालना है ये मैंने आपको बता दिया है। उसको डालने के बाद यहाँ पे ये विंडोज आपकी खुल जाएगी और यहाँ पे एक बार रिस्टार्ट करके आप चेक कर लीजिएगा कि आपकी प्रॉब्लम अगेन तो नहीं आ रही। यहाँ पे चाहे रिस्टार्ट कर सकते हैं चाहे शट डाउन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपना पीसी या लैपटॉप जो भी है जिसमें प्रॉब्लम आ रही है, जिसका सोल्यूशन आपने अप्लाई किया अपने लैपटॉप या desktop में, एक बार रिस्टार्ट करके चेक कर लेते हैं हम यहाँ पे। तो यहाँ पे हम लैपटॉप को रिस्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। यहाँ पे हमने अपने लैपटॉप को रिस्टार्ट करके दोबारा से ऑन किया तो जो कि हमारा दोबारा लैपटॉप ऑन हो चुका है, कोई यहाँ पे White Screen की प्रॉब्लम नहीं देखने को मिल रही है। और अगर इसके साथ यहाँ पे आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं होती है तो video के ऊपर आई बटन पे एक video का लिंक मिल जाएगा, उसमें जैसे जैसे मैं जो जो स्टेप मैंने बताया उस स्टेप को भी फॉलो कर लीजिए। तो अगर किसी की प्रॉब्लम यहाँ पे रिजॉल्व नहीं होती तो यहाँ पे ज़रूरी नहीं कि आपके भी लैपटॉप में सेम प्रॉब्लम हो, विंडो ई की फाइल की ही प्रॉब्लम रही हो। हो सकता है आपका लैपटॉप अपडेट हो गया हो या फिर विंडोज की कोई और फाइल मिसिंग हो गई हो, जिसकी वजह से ये जो मैं स्टेप मैंने इस video में बताया ये काम ना कर रहा हो। तो आप ऊपर आई बटन पर video मिल जाएगी, आप जाके उसको देख के वो स्टेप फॉलो कर लीजिए। और अगर इस video से आपको थोड़ा सा भी सपोर्ट मिला होगा तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे ऑल क्लिक कर दीजिएगा, जिससे हर video का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप हमारी video को देख के आप अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर पाएं या फिर अपनी नॉलेज को और इंक्रीज कर पाएं। और इसके साथ video को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगली video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।